भारत की बदहाली के जिम्मेदार कुछ लोग अपनी दुकान खोल कर बैठ गए हैं। राईत कुछ हैं, हाल कुछ हैं, लेबिल कुछ हैं, माल कुछ हैं। एक चहरे पर कई चहरे लगा लेते हैं लोग। एक चहरे पर कई चहरे लगा लेते हैं लोग। आप देखिए, ये लोग कितने चहरे लगा कर बैठे हैं। इसलिए देश की जनता कह रही हैं कि ये तो कटर भ्रष्टाचारी सम्मेलन हो रहा है। आजादी के 75 वर्षों में हमारा भारत कहीं से कहीं पहुंच सकता था। और ये मैं बहुत जिम्मेबारी से कह रहा हूँ, कहीं से कहीं पहुंच सकता था। हम भारतियों के सामर्थ में कभी कोई कमी नहीं रही है। लेकिन सामान्य भारतिय के इस सामर्थ के साथ हमेशा ब्रस्टाचारी और परिवारवादी पार्टियों ने अन्याय किया। आजदेश के लोग दोहजार चोबिस चुनाव में फिर एक बार हमारी सरकार वापस लाने का मन बना चुके हैं, निरने ले चुके हैं। ऐसे में भारत की बदहाली के जिम्मेदार कुछ लोग अपनी दुकान खोलकर बैठ गए हैं। इन्हें देखकर मुझे एक कविता की कुछ पंक्तिया याद आती है। एक कवी महाशे ने अवधी में लिखा था। ये अवधी भाषा में लिखी गई कविता है। गाईत कुछ है, हाल कुछ है, लेबिल कुछ है, माल कुछ है। यानि गाणा कोई और गाया जा रहा है, जेब कुछ सच्चाई कुछ और है। नेबल, लेबल किसी और का लगाया गया है, जबकि प्रोडक कुछ और ही है। इनकी दुकान की यही सच्चाई है, इनकी दुकान पर दो चीजों की गारंटी मिलती है। एक तो यह अपनी दुकान पर जाती वाद का जहर बेचते हैं। और दूसरा यह लोग और सिबीत ब्रश्टाचार करते हैं। आज कल यह लोग बैंगलूरू में जुटे हैं। एक जमाने में एक गाना बहुत मशूर था। मुझे तो पुरा याद नहीं है, लेकिन मुझे याद आ रहा है। एक चहरे पर कई चहरे लगा लेते हैं लोग। यह लोग कितने चहरे लगा कर बैटे हैं। जब यह लोग कैमेरे के सामने एक फ्रेम में आ जाते हैं। तो पहला विचार देश के सामने क्या आता है। पहला विचार देश के लोगों के मन में यही आता है। पूरा फ्रेम देखकर के देशवासी यही बोल उठता है। लाखों करोणों रुपिये का प्रष्टाचार। इसलिए देश की जनता कह रही है कि ये तो कटर प्रष्टाचारी संब्लन हो रहा है, कटर प्रष्टाचारी संब्लन हो रहा है। ये लोग गां कुछ और रहे हैं, हाल कुछ और है, इन्होंने लेबल कुछ और लगाया हुआ है, माल कुछ और है, इनका प्रोड़क्ट है 20 लाग करोड रुपिये के गोटाले की गारंटी।